कोई भी स्टेट भारत से अलग होकर एक अलग से देश नहीं बनाया जा सकता है। बाहर के देश उठाकर हम अपने देश में मिला लें वो बात अलग है। ये पक्के प्लास्टर की दीवार में अगर आप हथौड़ा मारोगे दीवार को कुछ नहीं होगा, आराम से ताकत लगा लगा के तोड़ना पड़ेगा तब जाकर टूटेगी। किसी भी स्टेट का नाम बदल सकते हो, उत्कल का उड़ीसा कर दो, उड़ीसा का ओडिशा कर लो, इनसे पूछोगे एक नागरिकता की कीमत क्या है। आप अगर आतंकवादी बन गए भाई, देश के ही खिलाफ पत्थरबाजी कर रहे हो, सब कर रहे हो, आपको पासपोर्ट रखने का कोई हक बनता है क्या? आपको कोई सरकारी योजना का लाभ होने का हक बनता है क्या? हेलो एवरीबॉडी, जो हमारा लाइक नेक्सस बैच वन में कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ इनकम्प्लीट रह गया था, आज इस पूरे लेक्चर में उसको हम वापस से स्टार्ट करने आए हैं। लेक्चर नंबर थ्री जो कि legal reasoning का आपको दिख रहा होगा, इसमें मैं आपके लिए union and its territories लेकर आया हूँ। जो union and its territories है ये कॉन्स्टिट्यूशन का one of the starting parts बन जाता है, जिसमें क्या बात करी गई है कि भारत देश के आर्टिकल, कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल वन से लेके फोर तक सबसे पहले हम पार्ट वन में जाएंगे, ठीक है। तो देखते हैं क्या बात करी गई है। अब ये है बेयर टेक्स्ट आर्टिकल वन का, जिसमें क्या बात करी गई थी कि या इंडिया नाम रखें देश का कि भारत नाम रखें देश का। जिन लोगों को कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली में मॉडर्न नाम के फेवर में वोट देना था, उन सब ने बोला कि हम भारत देश का नाम रखेंगे इंडिया। और जिनको ट्रेडिशनल अप्रोच रखनी थी, ट्रेडिशनल अप्रोच जिनको रखनी थी, उन्होंने भारत नाम की तरफ वोट करा, इसलिए दोनों ही जो हैं वो इंडिया में चलते हैं। उसके बाद union of states, B R Ambedkar ने बोला सबसे पहली चीज कि हमारे जो भी स्टेट्स हैं ये not a result of agreement, मतलब हमारे देश में कोई भी जो स्टेट जुड़ा है कोई अग्रीमेंट से नहीं जुड़ा है, अपने मन से जुड़ा है। दूसरी चीज, they do not have the right to secede. Secede का मतलब अलग होना, अलग नहीं हो सकता भारत से कोई भी राज्य आज की तारीख में। कश्मीर मांगे इंसाफ, भारत तेरे टुकड़े होंगे, ये वो कुछ नहीं हो सकता। कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ है कि कोई भी स्टेट भारत से अलग होकर एक अलग से देश नहीं बनाया जा सकता है। बाहर के देश उठाकर हम अपने देश में मिला लें वो बात अलग है, बट हमारे देश से कोई भी अलग नहीं होगा। इस मामले में हमने यूनिटरी स्ट्रक्चर फॉलो किया है जो कि बहुत ज्यादा रिजिड होता है, ठीक है। अब ये नॉर्मल कच्चे प्लास्टर की दीवार है अगर, तो इसमें आप एक हथौड़ा मारोगे दीवार ढह जाएगी। ये पक्के प्लास्टर की दीवार में अगर आप हथौड़ा मारोगे दीवार को कुछ नहीं होगा, आराम से ताकत लगा लगा के तोड़ना पड़ेगा तब जाकर टूटेगी। तो इस मामले में अलग होने के मामले में आर्टिकल वन के मामले में इंडिया ने यूनिटरी स्ट्रक्चर फॉलो किया है। फेडरल स्ट्रक्चर हमने आगे दूसरी चीजों में फॉलो करा है, इसलिए हमारे देश को क्वासी फेडरल कंट्री भी बोला जाता है।
अब अगर मैं वापस लेकर चलूं तो टेरिटरी में क्या क्या आता है? स्टेट्स आते हैं, Union Territories आती हैं, प्लस इन्होंने ये जगह भी छोड़ दी कि अगर हम कल को किसी देश को अक्वायर करते हैं, कोई देश अगर हमसे बाद में मिलना चाहता है तो वो भी हमारे स्टेट का पार्ट बन जाएगा, ठीक है। अब वो हमारे ऊपर है, उसको हम Union टेरिटरी बनाएं चाहे हम उसको स्टेट बनाएं, ठीक है। ये हमने पढ़ लिया। आर्टिकल टू, पार्लियामेंट इंडिया में कोई भी नया स्टेट एस्टैब्लिश कर सकता है, कोई भी नई टेरिटरी एस्टैब्लिश कर सकता है बाहर से लेकर। सेम हुआ कब? जब सिक्किम में यहां से प्रेशर बन रहा था, तिब्बत से, चाइना से, तो ये लोग घबरा गए कि अरे यार हम तो अब इंडिविजुअल कंट्री थे, अलग थे, अब ये इंडिया के पास आए कि हम आप में मिलना तो चाहते हैं लेकिन हम एक ट्रायल वर्जन लेके देखना चाहेंगे, ट्रायल पैक हमारा हमको चाहिए। तो आर्टिकल टू ए टेम्पररीली इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड हुआ, जिसको बाद में हटा दिया गया क्योंकि इनको एक साल ट्रायल लेने के बाद इंडिया पसंद आ गया और twenty second state of India ये बन गए। कौन? सिक्किम, ठीक है। आर्टिकल थ्री पर चलते हैं। आर्टिकल थ्री क्या बोलता है? आर्टिकल थ्री सिंपली ये बोलता है आप किसी भी नए स्टेट का फॉर्मेशन कर सकते हो एग्जिस्टिंग स्टेट को काटकर। मान लो ये किसी स्टेट का नक्शा है, इसको काटकर ये बन गया तेलंगाना, ये बन गया आंध्र प्रदेश, ठीक है। ऐसे आर्टिकल थ्री में आप किसी भी स्टेट को काट सकते हो, किसी भी स्टेट का नाम बदल सकते हो। उत्कल का उड़ीसा कर दो, उड़ीसा का ओडिशा कर लो, ठीक है। उत्तराखंड कर दिया आपने किसका? उत्तरांचल का, ठीक है। ये सारे नाम आप बदल सकते हो बड़े आराम से, ठीक है। जम्मू कश्मीर को कश्मीर, कश्मीर जम्मू कर दो कल को, तो कर सकते हो, क्योंकि आप आर्टिकल थ्री में आपको वो पावर देता है कॉन्स्टिट्यूशन। अब उसके बाद आर्टिकल थ्री हमने समझ लिया, इसमें आप बाउंड्रीज चेंज कर सकते हो, कौन सा जिला कहाँ आएगा। अब जैसे नागपुर जो है, नागपुर का अगर मैं एग्जांपल लूँ, आज की तारीख में महाराष्ट्र ऐसा है, नागपुर यहाँ है। पहले मध्य प्रदेश का पार्ट था, बाद में वो पार्ट चेंज होकर नागपुर को महाराष्ट्र में मिला दिया गया। तो पहले ना, नागपुर जो है वो मध्य प्रदेश की कैपिटल हुआ करता था एक टाइम पर, बाद में नागपुर जब महाराष्ट्र में चला गया तो कैपिटल भोपाल को बना दिया मध्य प्रदेश की। तो ये सब कौन कर रहा है? ये कर रहा है आर्टिकल थ्री। और इतना फ्रीक्वेंट चेंजेस क्यों होते हैं? क्योंकि आर्टिकल फोर ऐसा है। एक बार मैं तुमको पहले 2000 के मैप पे लेके चलता हूं। पहले उत्तर प्रदेश इतना बड़ा था, उससे कट के बाद में उत्तराखंड बना। पहले बिहार इतना बड़ा था, उससे कट के बाद में झारखंड बना। पहले मध्य प्रदेश इतना बड़ा था, उससे कट के छत्तीसगढ़ बना। जब 2000 में इन द ईयर 2000 मध्य प्रदेश से कट के छत्तीसगढ़ बना, तो जितनी भी कोयला रिसोर्सेज, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन स्पेसिफिकली था, वो सारा ले गया कौन? छत्तीसगढ़। अब छत्तीसगढ़ ने बोला कि भाई साहब आपको अब अगर इलेक्ट्रिसिटी चाहिए तो हमें पैसे देने पड़ेंगे, क्योंकि अब हम मध्य प्रदेश नहीं है, अब हम छत्तीसगढ़ हैं, हम स्पेशल अलग स्टेट है। तो पहले जब हम एक थे तो बिजली आराम से मिल रही थी मध्य प्रदेश को, बट अब क्राइसिस हो गई, इतनी बड़ी पॉपुलेशन, बड़ी पॉपुलेशन तो एमपी में थी, छत्तीसगढ़ में तो छोटी पॉपुलेशन थी क्योंकि छोटा स्टेट है, लेकिन मिनरल और सारा कोल वगैरह वो ले गया। तो पावर कट होते थे ईयर 2000 में जब कांग्रेस की सरकार थी एमपी में, एंड बहुत पावर कट्स हुए, बहुत ज़्यादा पावर कट्स हुए, बिकॉज ये पूरा ट्रेड जो हुआ था, इतना पैसा था नहीं एमपी गवर्नमेंट के पास कि वो यहाँ से बिजली खरीदती और देती, इसलिए ये प्रॉपर एग्जाम्पल एक था। आर्टिकल 4 की वजह से इतना ज़्यादा काट छाट छटाई और नाम बदली कैसे होती है, क्योंकि आर्टिकल 4 जो है वो बोलता है अगर आपको आर्टिकल 3 में कोई भी चेंज करना है आपको सिंपल मेजोरिटी चाहिए, 50% of the members present and voting, sir 50% चाहिए और आपका नाम वाम बदल जाएगा, बाउंड्री बाउंड्री चेंज हो जाएगी। ठीक है, ये हो गया आर्टिकल 4। अब मैं आपको एक बार रिवाइज करवाता हूँ part 1 of the constitution. Part 1 में हमने अभी तक जो पढ़ा, हमने पढ़े 4 आर्टिकल्स। आर्टिकल 1 ने बोला क्या Union क्या होता है, एक्स वाई जेड। आर्टिकल 2 ने बोला आप एडमिट कर सकते हो बाहर के स्टेट्स इंडिया में आके। 3 ने क्या बोला, आप ऑल्टर कर सकते हो इंडियन स्टेट्स के नाम। 4 ने क्या बोला, आपको इसी चीज के लिए चाहिए simple majority. Easy, clear. Article 1 to 4 यहां से आपके हो गए रिवाइज। ठीक, इसको अगर मैं 2 लिख दूं यहां पर, इसको 3 लिख दूं यहां पर, इसको लिख दूं 4, ये हो गया आर्टिकल 1 टू 4 आपका रिवाइज। इसको आप एक बार अच्छे से पढ़ लो जब तक मैं पानी पी लेता हूं। अब हम चलते हैं part 2 of the Indian constitution. Part 2 of the Indian constitution पे। पार्ट 2 में क्या है, citizenship of india. इंडिया की citizenship, भारत की नागरिकता क्यों दी जाती है, क्यों मिलती है, जिससे आपको पासपोर्ट मिले, आपको वोटिंग राइट्स मिले और आपको आधार कार्ड मिले, आपको और एन नंबर ऑफ बेनिफिट्स मिले। जिसके पास भारत की citizenship है उसको उसकी वैल्यू नहीं पता, सिर्फ उनसे पूछो जिनके पास ये citizenship नहीं थी, जो परसिक्यूट होकर इंडिया में आए थे, रेफ्यूजीज थे। रेफ्यूजीज कौन होते हैं? जो बाहर से इंडिया में आते हैं, जो इंडिया के सिटीजन नहीं होते। इनसे पूछो कि एक नागरिकता की कीमत क्या है। ठीक है, तो यही चीज अब जब नया अमेंडमेंट आया 2019 वाला, अभी रिसेंटली आया 2024 में, तो परसिक्यूटेड जो अलग-अलग अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से आए हुए लोग थे, उनको जब ये फाइनली जाकर citizenship मिली, तब जाकर उनको फाइनल इसकी वैल्यू, एक्चुअल में लोगों को रोना आ गया कि भाई अब हम वोट कर पाएंगे, अब हमारे पास चीजें आ जाएंगी, अब हम योजनाओं का लाभ उठा पाएंगे। योजनाओं का लाभ उठाना इज द की फैक्टर, ठीक है। तो अगले पॉइंट पर चलता हूं। आर्टिकल 5 जो है, आर्टिकल 5 ये बोलता है कि जब कॉन्स्टिट्यूशन चालू हो रहा है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जैन 1950, जब कॉन्स्टिट्यूशन चालू हो रहा है इस टाइम पर सिटीजन कौन होगा? तो ये क्या बोलता है, जो भी इंडिया में पैदा हुआ होगा वो तो सिटीजन है ही, जिसके मम्मी पापा पैदा हुए होंगे वो भी सिटीजन है ही, या फिर जो इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन चालू होने से 5 साल पहले तक मिनिमम रह रहा है, 1945 होता है 5 साल पहले, 1950 से अगर आप कैलकुलेट करो मिनिमम आपको 1950 से इंडिया में रहना है। 46 में आया नहीं मिलेगा, 44 में आया चलेगा, आप मिनिमम चाहिए ना, मैक्सिमम तो कितना भी हो सकता है, ठीक। तो अगर आप not less than 5 years, मतलब इससे ज्यादा नहीं, ठीक है, more than 5 years, not less than का मतलब होता है मोर देन 5 ईयर्स, ठीक है। ऑर्डिनरी रेसिडेंट अगर आप हो तो आपको देश की citizenship मिल जाएगी। बहुत लोग ऐसे थे जो कि इंडिया में ही बस गए थे, आके रहने लगे थे, पैदा तो हुए नहीं ना, उनके मम्मी पापा पैदा हुए, लेकिन वो भी इंडिया के सिटीजन कहलाए। आर्टिकल 6 जो है, जो लोग पाकिस्तान से इंडिया आए थे, migrated to India from Pakistan, ये उनके लिए था। तो ये अभी इतनी खास इंपॉर्टेंस रखता नहीं है। पाकिस्तान से इंडिया आए, ये सामने जो आपको मैप दिख रहा है वो चीज। अब माइग्रेटेड टू पाकिस्तान, ये आर्टिकल 7 में था, हाला for a reason 7, migrated to Pakistan, बहुत अच्छे। बट जो लोग पाकिस्तान गए इंडिया से, ये उनकी citizenship बताने के लिए था, जो कि अब आज की तारीख में इतना कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं रखता है। सीधे लेके चलूंगा आर्टिकल 8 पर। आर्टिकल 8 ये बोलता है अगर आपके माँ बाप इंडियन हैं और आप बच्चे जो हो वो इंडिया से बाहर पैदा होते हो, Indian parents but kids born outside India, Bharat की धरती पर तो पैदा नहीं हुए लेकिन मम्मी पापा आपके इंडियन हैं, तो आप इंडियन कहलाओगे। ये बाय डिसेंट बोला जाता है इसको, जो कि अभी मैं आगे पढ़ाऊंगा लेक्चर में। आर्टिकल 9 की अगर मैं बात करूं, अगर आपने कहीं और की सिटीजन ले, ले चुकी है, citizenship ले चुकी है, बाहर की citizenship ले ली, तो indian citizenship जो है वो आपकी छीन ली जाएगी, वो एंड हो जाएगी। सिंपल यही कंसेप्ट है। अगर आप परदेसी बन चुके हो, तुम तो ठहरे परदेसी, साथ क्या निभाओगे। ऐसे केसेस में क्या होता है कि आपकी citizenship जो होती है वो एंड हो जाती है इंडिया की, ठीक है। बाहर दूसरे कंट्रीज में कुछ होता होगा, हमारे यहाँ तो ऐसा ही होता है भैया, ठीक।
अब आर्टिकल टेन क्या बोलता है कि आपकी जो citizenship है वो आपसे कोई छीन नहीं सकता है, वो कंटिन्यू रहेगी, आपकी citizenship कंटिन्यू रहेगी अनटिल अनलेस आप कुछ ऐसे काम कर दो जो कि क्या है, by the nature itself illegal है। मतलब कि कोई भी ऐसा काम जो कि बाय द नेचर इलीगल है, आप कुछ ऐसा कर रहे हो तो आपकी citizenship छीनी जा सकती है। आप अगर आतंकवादी बन गए भाई, देश के ही खिलाफ पत्थरबाजी कर रहे हो, सब कर रहे हो, आपको पासपोर्ट रखने का कोई हक बनता है क्या? आपको कोई सरकारी योजना का लाभ होने का हक बनता है क्या? आधार कार्ड होने का हक बनता है क्या? आपको कोई हक नहीं, आप देश के नागरिक कहलाओ, ठीक है। इसीलिए आपकी citizenship उस केस में जा सकती है। लेकिन कुछ भी नहीं कर रहे हैं, मेरे जैसे इंसान हो जो नॉर्मल अपनी जिंदगी जी रहा है, बढ़िया लोगों को पढ़ा रहा है, कुछ भी कर रहा है, आपकी citizenship है कंटिन्यूड फॉर एवर, कोई रिन्यूअल की जरूरत नहीं है, ठीक है। एक चीज और बताता हूं, सिंगल और डुअल। सिंगल ये वो वाला सिंगल नहीं है, बट डुअल citizenship क्या होती है, ये यूएस का मॉडल होता है बेसिकली। यूएसए में क्या होता है कि आपको स्टेट की भी citizenship लेनी पड़ेगी, आपको कंट्री की भी लेनी पड़ेगी, कि I am a citizen of USA and Florida. अरे इंडिया में I am a Indian citizen, I am an Indian citizen, बस खत्म बात। सिर्फ एक सिटीजन, सिंगल citizenship का कंसेप्ट चलता है इंडिया में। यूएस में ये कंसेप्ट हो जाता है डुअल citizenship कि आपको स्टेट की भी लेनी पड़ेगी और कंट्री की भी लेनी पड़ेगी citizenship. आर्टिकल 11 क्या बोलता है कि सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के पास पावर है, कोई भी लॉ अगर बनाना होगा और कोई नहीं बनाएगा, सिर्फ पार्लियामेंट बनाएगा, उसमें भी कौन बनाएगी, होम मिनिस्ट्री बनाएगी वो लॉज, ठीक है। तो ये स्पेसिफिक एक जो फैक्टर है कि अमित शाह वाली होम मिनिस्ट्री जो कि सीएए में अमेंडमेंट आया, इसलिए होम मिनिस्ट्री पर ज़्यादा उस टाइम पर प्रेशर था कि 2019 का जो अमेंडमेंट था लॉकडाउन लगने से पहले सीएए, वो होम मिनिस्ट्री ही लेकर आई थी, ठीक। तो ये हो गया। अब आगे चलने से पहले एक मैं माइंड मैप दे देता हूँ कि हमने पढ़े पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह, ये हमने कुछ आर्टिकल्स पढ़े जिसमें हमने सिटीजन की बात करी। अब अगर मैं अपनी ही नॉर्मल मेमोरी से रिकॉल करना चाहूँ तो यहाँ पर तो स्टार्टिंग है नंबर फाइव, तो मैं रिकॉल इसको कैसे करूँगा कि भाई सबसे पहले तो स्टार्ट कमेंसमेंट के टाइम पर कौन रहेगा सिटीजन, वो बताया था। तीन तरीके के लोग बताए थे, या तो बॉर्न हुए हैं, या पेरेंट्स हैं, या वो ऑर्डिनरी सिटीजन है। यहाँ पर हो गया एक पा, पार्ट ये। फिर उसके बाद जो लोग क्या थे, जो लोग पाकिस्तान से इंडिया आए थे, पाकिस्तान से इंडिया आए थे वो सिक्स में है, जो इंडिया से पाकिस्तान गए थे वो सेवन में है, ये भी डन हो गया।
हमारे तीन आर्टिकल्स तो हमको याद हैं। मैंने तुमको बताया था नाइन मतलब तुम तो ठहरे परदेसी, मतलब कि आपकी citizenship हो जाएगी एंड अगर आप बाहर का कहीं की citizenship लेते हो। एट्थ वाला क्या था कि आपकी जो पेरेंट्स हैं अगर वो बाहर चले जाते हैं और फिर आप पैदा हो जाते हो बाहर ही, लेकिन पेरेंट्स इंडियन हैं, तो आपको citizenship मिल जाएगी। टेंथ में बोला था कि वो कंटिन्यू रहेगी, तो ये भी याद है मुझे। इलेवेंथ में बोला था कि होम मिनिस्ट्री ही ओनली मिनिस्ट्री रहेगी, ओनली अथॉरिटी बनेगी जो इसको लॉज बनाएगी इसके रिगार्डिंग। सारा का सारा हमको याद है, हमने रिवाइज कर लिया। अब citizenship अक्वायर करने का तरीका कहाँ है, क्या है, इसमें दिया हुआ है ये तरीका, ये तरीका दिया हुआ है citizenship अमेंडमेंट एक्ट। सबसे पहले ये अमेंडमेंट एक्ट कब आया? अमेंडमेंट एक्ट तो बाद में आया, citizenship एक्ट आया सबसे पहले 1955। Citizenship एक्ट ऑफ 1955, इसमें दिया हुआ है कि आप कैसे अपने citizenship को अक्वायर करोगे। सबसे पहला मेथड होता है बाय बर्थ। अगर आप इंडिया में पैदा हुए हो तो आप एक इंडियन सिटीजन कहलाओगे। अब यहां पर क्या लूप होल आया था कि रैंडम कोई भी घूमने आया टूरिस्ट, उसका बच्चा इंडियन पैदा हो गया, वो इंडियन इंडियन सिटीजन कहला गया। 1986 में एक अमेंडमेंट आया जिसमें बोला कि एटलीस्ट वन पेरेंट आपका इंडियन होना चाहिए। अब इसका मिसयूज होने लगा कि भाई साहब पाकिस्तान से लड़के आते थे, इंडिया में शादी करते थे, फिर तलाक दे देते थे, बच्चा पैदा हो गया, वो इंडियन सिटीजन, उनके घर में इंडियन आ गया, ठीक है। तो क्या हुआ, 2003 में ये लूप होल देखते हुए बोथ पेरेंट्स का रूल बन गया कि आपके दोनों पेरेंट्स अगर इंडियन है तभी आपको बाय बर्थ में इंडियन सिटीजन बोला जाएगा, ठीक है, ये चीज। अगला फैक्टर बाय डिसेंट, वंश के आधार पर। तो अगर आपके पापा या मम्मी की तरफ से कोई भी ऐसा है जो इंडिया में था, कोई भी आपका बाय डिसेंट कहीं ना कहीं इंडियन सिटीजन था, तो आप भी इंडियन सिटीजन कहला सकते हो, ठीक है। ये चीज 1992 में एक अमेंडमेंट तक क्या था, इससे पहले सिर्फ और सिर्फ बिफोर क्या था, फादर की साइड देखी जाती थी, लेकिन इसके बाद आफ्टर बोथ साइड्स, या मतलब कि फादर एंड मदर दोनों साइड्स देखी जाने लगी। क्लियर है, यहां तक हम पढ़ चुके हैं। मदर फादर दोनों की जनरेशंस की बात हो रही है यहां पर, generations of both mother and father देखी जाएगी डिसेंट के टाइम पर।
1992 में अमेंडमेंट हुआ था। अगला, रजिस्ट्रेशन, आपको एप्लीकेशन देकर इंडिया की नागरिकता मिल सकती है। सिर्फ और सिर्फ क्या रहेगी फॉर्मेलिटी कि आपकी शादी हुई है किसी इंडियन से, मैरिड हो या फिर काम से आए थे इंडिया में और आप इंडिया के सिटीजन सात साल से हो, सेवन इयर्स तक आप इंडिया में रह रहे हो। पहले ये छः महीने हुआ करता था, सिक्स मंथ अर्लियर, पहले ये क्राइटेरिया छः महीना था, बाद में इसको सात साल कर दिया गया। तो आप क्या कर सकते हो, आप एक एप्लीकेशन फाइल करोगे, ये छः महीने रिव्यू होगी और अगर उनको लगता है कि हाँ आपको indian citizenship मिल जानी चाहिए, आपको मिल जाएगी, वेरी इजी। आगे बाय नेचुरलाइजेशन, सिंपल इसका इंटरप्रिटेशन है कि वो देश में इतना घुल मिल गया है आदमी या औरत कि नेचुरली ही इंडियन जैसा लगने लगा है, नेचुरली ही इंडियन बन गया है, मतलब उसको इंडिया की कोई एक लैंग्वेज आती है, नोज एनी वन लैंग्वेज, कोई भी लैंग्वेज चलेगी इंडिया की, इंडिया की कोई भी एक लैंग्वेज आती है, वो किसी आर्ट या फिर साइंस फील्ड का है, मतलब हम ऐसे ही नहीं दे देते, ठीक है। आप देश में कंट्रीब्यूट करोगे क्या सिटीजन बनने के बाद, तो बताओ, ठीक है। प्लस आप दस साल से इंडिया में रह रहे हो क्या, टेन इयर्स, तो हाँ मिल सकती है। अब अदनान सामी जो आपको दिख रहा होगा वहां पर फोटो में, इनको ऐसे ही मिली थी, ये एक सिंगर हैं जो कि पाकिस्तानी थे, बट इंडिया में इनका काम चला बढ़िया, आर्ट के सेक्टर में दस साल इंडिया में रह भी लिए, लैंग्वेज तो इनको हिंदी आती है, तो इसको indian citizenship मिल गई। अब टॉपिक नंबर फाइव, मतलब आपका एक और तरीका है, जैसे सिक्किम, अगर हम सिक्किम को अक्वायर कर लिया हमने, सिक्किम हमारे अंदर मिल गया, तो सिक्किम के जो सिटीजन हैं सारे के सारे, वो सारे के सारे बन जाएंगे इंडियन सिटीजन, उनको ऑटोमेटिकली बन जाएंगे, उनको कहीं कोई प्रोसेस की जरूरत नहीं है, क्योंकि कितने सारे लोग, इतनी बड़ी टेरिटरी हो गई, मान लो कल को हमने पाकिस्तान अक्वायर कर लिया, पूरे पाकिस्तानी लोग इंडियन बनेंगे, लेकिन उनकी पॉपुलेशन कितनी ज़्यादा है, तो वो अपनी पॉपुलेशन को लेकर पूरे साथ साथ इंडियन बने, इजीली बने, स्मूथ ट्रांजिशन हो, इसलिए ये फिफ्थ पॉइंट डाला गया है, ways to acquire citizenship. Loss of citizenship, citizenship lose कैसे की जा सकती है? सबसे पहला है रिनाउंसिएशन, गिव अप कर दो, नहीं रहना मुझे इंडिया का सिटीजन, बाहर में जाए, ठीक है। रेजिग्नेशन होता है ना जब आप कंपनी छोड़ के जाते हो वो। दूसरा होता है टर्मिनेशन, के आपको कंपनी में से निकाल देते हैं, मतलब आपने दूसरे देश की citizenship ले ली, तो अनदर कंट्री की citizenship अगर आपके पास आ गई है तो अगेन आपकी citizenship इंडिया की खत्म हो जाएगी। बाय डेप्रीवेशन, डेप्रीवेशन का मतलब है कि आप जो भी citizenship जब अक्वायर कर रहे थे तो आपने उसमें फ्रॉड ले लिया, कोई अपना एड्रेस गलत बता दिया, आप देश से डिसलॉयल हो गए, ठीक है। तो अगर आप चीट करते हो पूरे प्रोसेस में कहीं भी किसी के भी साथ, तो आपके डेप्रीवेशन से citizenship परमानेंटली कैंसिल कर दी जाती है, भाई तेरे डॉक्यूमेंट गलत है तू तो छोड़ ही दे, ठीक है। ये चीज यहाँ पर ये पूरा लेक्चर खत्म होता है एंड आई होप कि आप लोगों को ये पूरा लेक्चर पसंद आया होगा एंड uh, इसके अगले लेक्चर का बिल्कुल इंतज़ार करें। इसके बाद हम फंडामेंटल राइट्स पढ़ने वाले हैं। So thank you so much.